हेलो फ्रेंड्स पाइचन सेखिने की स्रीज में मैं उनिस आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं दोस्तों यह चैप्टर 15 का लेक्चर 8 है और यहां पे एक निया special function के बारे में पढ़ेंगे जिसका नाम map function अभी तक हमने lambda function के बारे में मैं पढ़ा उसके बाद emulate function के बारे में भी पढ़ा अब यहां पर हमें एक निया function map function के बारे में देखेंगे मैं बता दू कि इस चैप्टर का नाम मैं इसको delete करता हूँ और हमको यहां पर map function के बारे में देखना map function देखने से पहले मैं एक प्रोग्राम करके आपको दिखाता हूँ लेट्स एक यह list है और list में let's say 1234567 elements ठीक है और इस list को आपको करना क्या है कि इसके square को print करना है ठीक है तो आप कैसे करोगे आपको simple करना क्या होगा कि आप for loop लगा होगा for i in l for i in l और print करा दोगा क्या print i into i ठीक है तो आप ऐसा for loop लगाया कर सकते हो लेकिन यह काम हम map function से भी कर सकते हैं कैसे तो एक बर मैं इस program को run करके दिखाता हूँ तो अभी सबसे पहले मैं हूँ कहां यह जानने का प्रेस करता हूँ तो pw2 present working directory मेरा c है और मुझे जाना d में है तो d में जाने के लिए मैं कहरूंगा क्या कि simple सबसे पहले मैं इस को पर उपर कर दो ज़रे कि आपको दिखाई दे अच्छा अब मुझे डी पर जाना तो chain directory करने के लिए cd लगाते हैं और d देखे मैं d में चला गया और d के बाद मुझे new में जाना है तो chain directory to new और new में चला गया new के बाद मुझे एक बर मैं देखने इस program का location कहा है तो new के बाद मुझे Python lectures में जाना है तो Python lectures में जाऊंगा Python और lectures पाइफन लेक्टर सिर्फ में चला गया। यहां पर पर प्रिस्ट्र प्रिस्ट्र लेक्टर न की थे हुआ था है। अब यहां पर मैं इस code को लिखता हूँ प्रोग्राम करने के लिए मैं करता हूँ पाइथन और फर्स्ट प्रोग्राम.py यहां पर लिखता हूँ ठीक है तो यह प्रोग्राम रन हो गया तो देखिए हमारे पास आउट पूट भी ऐस इती जा गया जैसे मैं सोच गया ठीक है अब इसको मैं फंक्शन से हम और प्रितसाइड बनाईगे चुछार एक चीज मैं और मता घ्रोग्राम चरुछ थे करने के लिए तो आप क्या करोंगे तो आपको सिंपल करना क्या होगा कि आप सिंपल अस्क्वायर नाम का एक लेट से फंक्शन बनाऊगे तो def और def के बाद मैं square नाम का एक function बनाता हूँ और square नाम का function मैं एक element पास कर देता हूँ और return मैं क्या करता हूँ return a into a ठीक है? मतलब इसका square return कर देगा अब इस चीज को मुझे print करना है तो मैं क्या करूँगा? print print first number इसका pass करना होगा इस list का first number मुझे pass करना होगा तो let's say मैं one pass कर देता हूँ और इस तरह से मुझे अलग-अलग number pass करना होगा देखिएगा अलग-अलग number pass कर लेकिन मैं कहूँ अलग-अलग किसी particular number का करना है तो आपको ऐसे करना होगा ठीक है let's say यहाँ पर अगर 2 डाले तो 2 से हो जाएगा अगर मैं यहाँ print करूँ और यहाँ 3 डाले इस तरह मुझे 7 print लिखना होगा ठीक है एक बार मैं इस program को रेंग-अलग कर दिखाता हूँ तो देखिए अच्छा प्रिंट के बाद हमें square function लिखा है नहीं तो directly 1 रे इस ने print कर दिया तो square में मुझे pass करना होगा 1 को और इसी तरह से square में मुझे pass करना होगा 2 को अब जाकर मेरे पास जो है output वही आगा जो हमने expect किया था हमने expect किया था क्या कि इसका square print हो तो square print होगा क्यूंकि square function में पिछली बार पास नहीं किया था इसलिए output एज़ेटी जा गया अब की बार जो हमारा output है अच्छा इस program को मैंने save नहीं किया अब की बार जो मेरा output है 1 4 और 9 आना चाहिए तो देखे 1 4 और 9 आ रहा है लेकिन अब इस चीज को हम function करेंगे मै इस双ए स्टे को यह करता हूं स्टे के में स्टे कर की मता हमति इस list को मुझे convert करना है । मतलब पाच कि लेक्से स्टे की कि बार जो मुझे इंक स्रास कभिन स्टे अपन करिएगा सबसे पहले मैप लिखना मैप के बाद उस function को लिखना यह जिसका आपको यूज करना है और साथ इसाथ उस iterate करने वाली element को लिखना मतलब आपका iterate करने वाला है इलमेंट क्या है तो यहाँ पर मैं एक इट्रेसन है एक एक एलमेंट को आप करते हो जैसे 10 तक किसी लूग को चलाना है था पॉर्ण टो थेरी फॉर फाइट से यहां भी ट्रेट करने का यही मतलब है ठीक है अच्छा इस प्रोगाम को मैं रन करूंगा तो देखते हैं मेरे पास आउट्पूट क्या था आउट तो इसको प्रिंट करने के लिए सबसे पहले मैं क्या करता हूँ एक दूसरा यहां पर बनाता हूँ लेट से स्क्वायर से नाम का बनाता हूँ और इसमें मैं क्या करता हूँ इसको लिस्ट में सबसे पहले करने के बाद मुझे क्या करना होगा सिंपल मैप लगाना होगा औ उस function का नाम लिखे जिसका आपको यूज करना है और साथ ही साथ उस iteration वाले element को लिखना है मतलब आपको यहाँ पर एक list L नाम का iteration करना है तो आप simple L pass कर दोगा ठीक है अब इस squares को मुझे print करना होगा तो अब मैं simple कहा लिखे दूँगा print और sqs ठीक है तो अब मैं पूरा प्रोग्राम complete हो चुका है मैं इसको run कर आपको दिखाता हूँ तो देखिए 149,16,25,36,49 अच्छा अब आप कहेंगा for loop से तो इससे असानी से हो रहता है जी हां बिल्कुल हो रहता लेकिन अगर for loop को मैं कहूँ for loop से आपको list में भी convert करना है तो आपको append function लगाना होगा और दो line आपके और बढ़ जाएंगे लेकिन अगर आपको foundation दे दिया जाए कि आपका जो program है उसमें function का यूज करना है तब आप for loop से नहीं कर सकते आपके element को पहले pass करना होगा उससे नम्मर अब जो process है वह ज्यादा हो जाएगा ठीक है for loop कितनी बार चलेगा इसमें 7 बार for loop चलेगा लेकिन यह square जो map function है वह एक ही बार में इस चीज को कर दे रहा है ठीक है आप simple क्या यूज करूगा lambda यूज कर लेकर लेमडा करने के लिए आपको मैने syntax बता रहा है कि आपको simple करना क्या होता है आपको simple करना करना क्या कि आपको lambda लिखना होगा और तेके मैं कैसे करता हूँ lambda आपको आपको syntax याद और अभी तक तो इसको एक बार रन करके आपको दिखाता हूं तो रन करके दिखाता हूं तो देखें मेरे पास 149, 16, 25, 36, 49, as it is print हो गया मतलब हम जैसा output चाहते थे वह ऐसा ही आ रहा है तो अब ज़रा पिछले वाले प्रोग्राम को और इस प्रोग्राम को गौर करिए मैंने for loop से जो प्रोग्राम बना है उसमें iteration जादा हो रहा था मतलब 7 element है तो 7 बार iteration हो रहा था दूसरा जो प्रोग्राम हमने map function के द्वारा किया उसमें भी 2 line हमेरे जादा यूज हो रहे थे और साथ ही साथ अगर हम lambda का यूज करते हैं और मैं आपका दोनों साथ में यूज करते हैं तो precision और जादा हो जाता है मतलब number of lines और जादा कम हो गए अब ज़रा सोचे यही प्रोग्राम अगर जो लोग C, C++, Java पढ़के होंगा अगर यह प्रोग्राम मैं लिखने के लिए कह दूँ तो मुस्किल से उनको 50 या 100 line लेकिन जो python programmers हैं उनको 2-3 line में यह प्रोग्राम कर देंगे तो python पढ़ने का मैंने सबसे पहला benefit यह बता था कि number of lines कम होंगे easy है तो यह सारी चीजे हम देखते हैं कि इसका characteristics जो है कितना आसान है और characteristics को हम follow भी कर रहा है मतलब जो characteristics मैंने सुर्व में बताया था उसको यहां पर प्रूब करते हुए मैं चल रहा हूं जैसा कि मैंने बत जरूर शेयर करें थैंक यू